Hello everyone, स्वागत है आपका आज की हमारी इस वीडियो में। आज हम बात करने वाले हैं TAC Infosec IPO के subscription status and updated GMP के बारे में। हमने इस आईपीओ से रिलेटेड एक डिटेल वीडियो भी बना रखी है, जिसमें हमने कंपनी के बारे में ब्रीफ में जाना था, कंपनी के फाइनेंस को देखे थे, इसके केपीआई फैक्टर जैसे कि return on equity, return on capital employ, return on net worth देखा था। फिर हमने इसके जो अलग डेट एंड डिटेल्स थी, जैसे कि आईपीओ कब ओपन होने वाला है, कब क्लोज होगा, इसका रिफंड कब तक आएगा, इंटीमेशन कब तक मिलेगी, इसकी लिस्टिंग कब तक होनी है, वो सारी हमने डिटेल्स में जाना था। फिर हमने इसकी जो भी नेगेटिव एंड पॉजिटिव पॉइंट थे वो सब कंसीडर किए थे, फिर एक डिसीजन लिया था। तो अगर अभी तक किसी ने वो वीडियो नहीं देखी है तो सबसे पहले मेरा आपको सजेशन यही होगा कि आप जाकर वो वीडियो देख लें, ताकि आपको कंपनी का एक ओवरऑल व्यू पता चल जाए और आपको डिसीजन लेने में आसानी हो। तो चलिए, और इस जो वीडियो है उसका लिंक मैं आपको या तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में प्रोवाइड करा दूंगी या आप उसे एंड स्क्रीन पर भी जाकर देख सकते हैं, वहां से जाकर भी आप उस वीडियो को देख सकते हैं। और अगर आप पहली बार हमारे इस चैनल को विजिट कर रहे हैं तो सबसे पहले आप हमारे इस चैनल को अपडेट कर लीजिए, यानी सब्सक्राइब कर लीजिए, ताकि आप आगे भी इसी तरह की अपडेटेड वीडियो से अपडेटेड रह सके। तो चलिए शुरू करते हैं आज की वीडियो। सबसे पहले चलते हैं इस आईपीओ के सब्सक्रिप्शन स्टेटस पे। ये जो डाटा है वो हमें शो हो रहा है 2 अप्रैल 2024 में 10-10 के बीच के जो डाटा है, जब तक का जो सब्सक्रिप्शन स्टेटस का डाटा है उस टाइम का ये डाटा हमें शो हो रहा है। तो हम सबसे पहले ये देखेंगे कि कितने शेयर्स ऑफर किए गए हैं और कितने शेयर्स के लिए एप्लीकेशंस आई है। फिर हम देखेंगे कि इन नंबर्स ऑफ टाइम में सब्सक्रिप्शन स्टेटस कितना चल रहा है। तो जो एनकोर इन्वेस्टर है उनके लिए जो शेयर्स ऑफर किए गए हैं वो किए गए eight lakh six thousand four hundred के, और जो बिड है वो भी सेम ही है। मार्केट मेकर के लिए जो शेयर्स ऑफर किए गए हैं वो किए गए one lakh forty one thousand six hundred के और बिड भी सेम ही है। क्यूआईबी के लिए जो शेयर्स ऑफर किए गए हैं वो किए गए हैं five lakh thirty seven thousand six hundred के, और जो बिड आई है वो अभी तक आई है fourteen lakh forty one thousand two hundred की, यानी कि टू पॉइंट सिक्स एट से जो क्यूआईबी कैटेगरी है वो ओवर सब्सक्रिप्शन चल रही है। एनआईआई कैटेगरी के लिए जो शेयर्स ऑफर किए गए हैं वो किए गए हैं four lakh three thousand two hundred के, और जो बिड आई है वो अभी तक आई है two crore fifty nine lakh seventy eight thousand eight hundred की, यानी सिक्सटी फोर पॉइंट फोर थ्री से जो एनआईआई कैटेगरी है वो ओवर सब्सक्रिप्शन चल रहा है। रिटेल कैटेगरी है जो शेयर्स ऑफर किए गए हैं वो किए गए हैं nine lakh forty thousand eight hundred के, और जो बिड आई है वो आई है अभी तक twelve crore four thirty two lakh ninety two thousand eight hundred की, यानी one thirty one point zero five से रिटेल कैटेगरी ओवर सब्सक्रिप्शन चल रहा है। मैक्सिमम लोग जो क्या होता है जब आईपीओ क्लोज होने वाला होता है, जैसे कि आईपीओ आज क्लोज होने वाला होता है तो 3 से 5 बजे के बीच में ही मैक्सिमम लोग अप्लाई करते हैं। तो अगर किसी का सब्सक्रिप्शन स्टेटस 10 चल रहा होता है तो 50 चल जाता है, 50 चल रहा होता है तो 100 चल जाता है, 100 चल रहा होता है तो 300 के पार भी चला जाता है। डिपेंड करता है कि जब ये आईपीओ क्लोज होने वाला है उस समय उसका जीएमपी क्या चल रहा है, मार्केट कंडीशन क्या चल रही है, स्टॉक के फाइनेंस कहते हैं कैसे है, उन सब पर डिपेंड करता है फिर इसका आईपीओ सब्सक्रिप्शन स्टेटस। तो अगर हम एक अंदाज़ा लें कि इसका जो सब्सक्रिप्शन स्टेटस है वो कितना जा सकता है, तो जैसे कि रिटेल का जो अभी सब्सक्रिप्शन चल रहा है वो चल रहा है one thirty one point zero five का, और इसका जो GMP है उसको हिसाब से देखते हुए मुझे ऐसा लगता है कि इसका जो सब्सक्रिप्शन स्टेटस है वो 300 के पार जाने के चांसेस है, यानी 300 से ओवर तो इसका सब्सक्रिप्शन जाना ही जाना है। अब बात करते हैं इस कंपनी के GMP की। 27 मार्च 2024 को जब ये आईपीओ ओपन हुआ उस समय जो इसका GMP चल रहा था वो चल रहा था 105 का। इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज 99.06% इसका GMP चल रहा था। 28 मार्च 2024 को इसका GMP चल रहा था सेम 107, यानी दो रुपये से इसका GMP बढ़ गया था, जो हो गया था 100.94% का। 29 मार्च 2024 को तीन रुपये से जिसका GMP बढ़ गया, जो हो गया एक सौ दस रुपये का, एक सौ तीन पॉइंट सेवेंटी सेवन परसेंट का। तीस मार्च 2024 को भी सेम चल रहा था, इकतीस मार्च 2024 को भी सेम चल रहा था, एक सौ दस रुपये, एक सौ तीन पॉइंट सेवेंटी सेवन परसेंट का। एक मार्च, एक अप्रैल 2024 को जो इसका GMP चल रहा है वो चल रहा है वन ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का, यानी in terms of percentage one hundred seventeen point ninety two percent का। दो चार दो हज़ार चौबीस जब ये आईपीओ आज जब ये वीडियो रिकॉर्ड हो रही है उस समय जो इसका GMP चल रहा है करंट वो चल रहा है एक सौ सत्रह पॉइंट नाइन्टी टू परसेंट का। इन टर्म्स ऑफ परसेंटेज बात करें तो कितना एक सौ सत्रह पॉइंट नाइन्टी टू परसेंट का। तो अगर हम प्रॉफिट देखें कि अगर हम आज इस आईपीओ में इन्वेस्ट करते हैं और अगर जो अभी इसका GMP चल रहा है, एस्टिमेटेड लिस्टिंग प्राइसिंग चल रही है दो सौ इकतीस रुपये की, अगर इसी इसी प्राइस पर मार्केट में लिस्टेड होता है तो हमें कितने तक का प्रॉफिट होने के चांसेस है। तो इसका जो अगर इन्वेस्टमेंट अमाउंट है वो है one lakh twenty seven thousand two hundred का। तो अगर इसमें हम GMP ऐड कर दें एक सौ सत्रह पॉइंट नाइन्टी टू परसेंट तो हमें लगभग डेढ़ लाख के आसपास का प्रॉफिट होने के चांसेस है अगर ये इसी प्राइस पर मार्केट में लिस्टेड होता है तो। पर ज़रूरी नहीं है कि ये इसी प्राइस पर लिस्टेड हो, ये हो सकता है कि ये इससे कम हो जाए या फिर ज़्यादा भी हो जाए, डिपेंड करेगा कि जब ये आईपीओ लिस्टेड होने वाला है उस समय मार्केट कंडीशन क्या चल रही है। तो चलिए अब हम फाइनली डिसीजन ले लेते हैं कि क्या हम इस आईपीओ में अप्लाई कर रहे हैं। जब हमने इस आईपीओ की डिटेल वीडियो देखी थी तो उसमें हमने इसके फाइनेंस, केपीआई फैक्टर्स और बाकी जो भी अदर्स टर्म्स है वो सारे हमने देखे थे। तो उस बेसिस पे और अभी जो इसका GMP चल रहा है तो जैसा कि एक SME IPO, SME IPO जो होते हैं वो हायर रिस्क वाले आईपीओ होते हैं। तो जिनको बिल्कुल भी रिस्क नहीं लेना है, जिनको जीरो परसेंट रिस्क लेना है तभी अप्लाई करें जब उसका GMP क्या हो, हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा हो। तो अभी फिलहाल के लिए इसका आईपीओ क्या है, जो GMP है वो क्या है, एक सौ सत्रह पॉइंट नाइन्टी टू परसेंट यानी हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा है। और बाकी जो हमने इसके फाइनेंस और केपीआई फैक्टर देखे थे वो भी बाकी सब पॉजिटिव थे, यानी कि उसमें कोई नेगेटिव पॉइंट नहीं था। तो उस बेसिस पे मैं इस आईपीओ में अप्लाई करने जा रही हूँ। मैंने अपना डिसीजन बना लिया है कि इसका GMP हंड्रेड परसेंट से ज़्यादा है और जो हमने डिटेल वीडियो देखी थी उसमें जो पॉजिटिव पॉइंट थे उन सबको कंसीडर करते हुए मैंने अपना डिसीजन बता लिया है कि मैं इस आईपीओ में अप्लाई करने जा रही हूँ, मुझे इस आईपीओ में रिस्क नहीं लग रहा है। तो अगर आप भी अप्लाई करना चाहते हैं तो आप अप्लाई कर सकते हैं। पर जैसा कि मैं हमेशा कहती हूँ, भले से ही इसमें ज़ीरो परसेंट रिस्क है, फिर भी एक रिस्क ना जो स्टॉक मार्केट है उसमें कहीं ना कहीं एक परसेंट का रिस्क तो हमेशा होता ही है। तो कभी भी हंड्रेड परसेंट का रिस्क फ्री नहीं होता है, ninety nine percent risk free मान लेते हैं, एक परसेंट का इसमें रिस्क है। तो उस बेसिस पे ही अप्लाई करें किसी भी आईपीओ में। पर अभी तक मुझे इसमें कोई रिस्क नहीं लग रहा है, तो मैं तो इस आईपीओ में अप्लाई करने जा रही हूँ। पर और अगर आपको भी अप्लाई करना है तो आप अप्लाई कर सकते हैं। मगर आप अप्लाई करने से पहले अगर कोई आपका फाइनेंशियल एडवाइज़र है तो उससे ज़रूर बात करें, फिर ही किसी भी आईपीओ में अप्लाई करें। तो मैंने आपको मेरा डिसीजन बता दिया है कि हाँ मैं इस आईपीओ में अप्लाई करने जा रही हूँ। आई होप आपको ये वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा और कमेंट करके भी ज़रूर बताइएगा। तो आज की वीडियो मैं यहीं पर समाप्त करती हूँ। Thank you so much for watching my video.